नमस्कार स्वागत है आपका वॉलिवूर्ट तड़का में मैं हूँ आपके साथ नाजजिन खान हाले में आमिर खान अपने ड्रेम फर्म महा भारत के प्रोजेक्ट पर रोग लगा दी है सूत्रों के मताबिक आमिर खान ने महा भारत को लेकर खड़े होने वाले विवाद से बचने के लिए ऐसा क्या है क्या कुछ है इसके पीछे कहानी देखिए हमारी इस रुपॉर्ट में बॉलिवोड एक्टर आमिर खान को मिस्टर परफेक्शनिस भी कहा जाता है क्योंकि वो अपने काम को पूरे परफेक्शन के साथ करने में यकीन रखते है आमिर अपनी हर फिल्म और हर किरदार की छोटी से छोटी डिटेल्स पर काम करते है ताकि उसे जितना हो सके हकीकत के करीब ले जाया जा सके बीते कुछ महिनों से आमिर खान अपनी अपकमिंग फिल्म महाभारत को लेकर सूर्खियों में बने हुए थे लेकिन अब खबर है कि तकरीबन दो साल तक करी रिसर्च करने के बाद आमिर ने इस प्रोजेक्ट को फिल्हाल टाल दिया है लेकिन आखिर ऐसा क्या वज़ा रही कि आमिर ने अपनी इस प्रोजेक्ट को फिल्हाल होल पर डालने का फैसला किया है बता दे सूतरों की माने तो महाभारत के सूटिंग टाले जाने का कारण सर्फ आर्थिक नहीं है इसमें और भी कई पेच है आमिर खान अपनी जिंदगी के दो साल एक वेव सीरीज को बनाने में नहीं खपाना चाहते हैं उचाते हैं कि सितारों से सजी किसी फीचर फिल्म में वो जल्द ही अपनी मौजूदगी दर्ज कराए जिसका निर्देशन किसी भरोसे मन निर्देशक ने किया हो मालूम हो कि आमिर खान पिछली बार फिल्म ठक्स ओफ हिंदुस्तान में नजर आये थे ये फिल्म तक्रीबन तीन साल पहले रिलीज हुई थी और तब से आमिर गायब है आमिर ने कहा कि ये महाभारत को बनाने का सही समय नहीं है बता दे कि महाभारत जैसी कहानी को एक फिल्म में समाहित कर पाना बहुत मुश्किल काम है इसलिए मेकर्स ने इसे बतोर वेब सीरीज बनाने का फैसला किया था जाहिर तोर पर इस प्रोजेक्ट से बहुत से सारे विवादों का जनम होने की भी संभावना है जिसके चलते आमिर बहुत ही एतिहात के साथ आगे बढ़ रहे हैं इसलिए महाभारत को रोकने का फैसला लिया गया है तो फलाल बॉलिवूड तड़का में इतना ही बाकी ख़बरों के लिए देखते रहे हैं इस नमस्कार